नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका TC Fashion में। इस वीडियो में हम शर्ट में फलापदार पॉकेट लगाएंगे और आपको बताएंगे किस तरीके से उसको लगा सकते हैं और उसकी नाप वगैरह कितनी होती है, वो सारी जानकारी हम इस वीडियो में देंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको पैटर्न से तोड़ना होगा। तो पैटर्न मैं आपको समझा देता हूँ। जैसे कि देखिए, ये जो पैटर्न है, अब मान लीजिए किसी की पाँच साढ़े पाँच पॉकेट लगा रहे हैं तैयार, किसी की भी लगा रहे हैं, जैसे कि खुली हुई पॉकेट जो होती है वो पाँच साढ़े पाँच लगती है। तो यहाँ पर इसकी देखिए चौड़ाई है पाँच इंच और लंबाई कितनी है इसकी है सवा पाँच। अब सवा पाँच क्यों है? क्योंकि इसमें फलाप लगेगा और पैर भर हमारा फलाप जब हम लगाते हैं तो उसमें सिलाई चली जाती है, पैर भर दब जाता है। तो यहाँ से जब हम नापेंगे फलाप से तो हमारी बिल्कुल साढ़े पाँच आएगी। ये बहुत से लोगों को ये जानकारी नहीं होती है, तो मैंने सोचा क्यों ना ये भी बता दी जाए। इससे होगा क्या, अब मान लीजिए आपने पाँच साढ़े पाँच पूरी काट दी, तो क्या है, अगर आप जब फलाप लगाएंगे तो और ये बढ़ जाएगा इधर साइड में, तो क्या होगा, पॉकेट बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। यानी कि पॉकेट की जो चौड़ाई है वो तो पाँच है, और जब आप ऐसा करके लगाएंगे तो वो पौने छः हो जाएगी, और जो है जबकि छः पौने छः हो जाएगी। तो ऐसा लगेगा पॉकेट की चौड़ाई सही है, लंबाई कुछ ज़्यादा है, दूर से ये लगेगा। तो परफेक्ट दिखने में लगना चाहिए एक लुक के हिसाब से। तो इसीलिए इसीलिए पाँच साढ़े पाँच नहीं इसका पैटर्न कटा है, इसका कटा है पाँच इंच और सवा पाँच इंच। आप किसी की भी लगाएं, जैसे कि अगर किसी की मान लीजिए लगा रहे हैं सवा पाँच इंच, तो आपको पौने छः नहीं काटना है, साढ़े पाँच काटना है, क्योंकि आपका पैर भर जो है ये ऊपर साइड में फलाप लगता है ऊपर बढ़ के, इसलिए। उसके बाद फलाप की चौड़ाई देखिए सवा दो रखी है हमने, और जो है लंबाई इसी के बराबर हमको रखना है। एक साइड आपको सीधी कर लेना है, इसको इस तरीके से रखना है और निशान लगा लेना है। इसको कट करने के बाद अब उसके बाद आपको जैसा शेप देना हो वैसा दे सकते हैं। अगर आपकी पॉकेट जो है वो कोना कट लगी है, कोना कट बना रहे हैं, तो आपको कोना कट शेप देना है, और जो है, और अगर नोकदार है तो नोकदार शेप देना है। तो यहाँ पर नोकदार पॉकेट है तो हम नोकदार शेप देंगे। तो यह आ गई हमारी पॉकेट। उसके बाद हम पॉकेट तोड़ लेते हैं। इसको एक इंच आपको फोल्ड कर देना है।
यहाँ पर हम फलाप चिपका लेंगे। अब पॉकेट का फलाप हम यहाँ पर लगाएंगे साढ़े आठ पे। पॉकेट का फलाप, पॉकेट उससे थोड़ी सी नीचे उतर के लगती है। और इधर साइड से सवा दो और इधर साइड से भी सवा दो। कभी भी आपकी पॉकेट गड़बड़ नहीं होगी, बहुत ही फर्स्ट क्लास तरीके से बनेगी। अब हम चलते हैं मशीन पर और इसको बनाते हैं। तो यहाँ पर फलाप बनाएंगे। इस पर सिलाई लगा लेंगे पॉकेट पे। तो यहाँ पर मार्जिन छांट देंगे।
यहाँ पर पैर का मार्जिन सिर्फ रखेंगे, बहुत ज़्यादा इसमें दबाव नहीं रखा जाता क्योंकि जब आप पैर की सिलाई लगाएं तो ये जो ऊपर जो मार्जिन है वो दब जाना चाहिए, तो इसीलिए इसको कम रखा जाता है। बाकी का आपको इस तरीके से आधे पैर का रखें। नोक के पास मार्जिन कम इसलिए रखा जाता है ताकि नोकें हमारी ज़्यादा मोटी ना हो। इसको पलट लेते हैं। तो अब हम इसको लगाते हैं। तो यहाँ पर जो है इसको इस तरीके से रखेंगे और जो फालतू और जो मार्जिन है इसमें देखिए टूट, आप चाहे तो प्रेस भी तोड़ सकते हैं और इसके ऊपर सिलाई लगा देना है। उसके बाद देखिए हमको पॉकेट कितनी तैयार चाहिए, यहाँ से साढ़े पाँच इंच, तो साढ़े पाँच यहाँ पर निशान लगा लेना है। उसके बाद इस तरीके से हमको पॉकेट को रख देना है। ये जो निशान है यहाँ पर देखिए आ गई ना उतनी ही बराबर। उसके बाद इस तरीके से टाँकी लगाना है। तो दोस्तों देखिए इस तरीके से हमारी ये तैयार हो गया। अब इसको क्या करेंगे, सिंपल सा आपको ऐसे कर देना और पैर की सिलाई लगाएं तो इसमें जो ये जो है इसको दबा देना है पैर की सिलाई से या मार्जिन। तो यहाँ पर जो है अब हम इसको सिलाई लगा देते हैं।
तो इस तरीके से आप इसको बना सकते हैं। तो देखिए अब ये पॉकेट जो है वो पूरी साढ़े पाँच है और इधर साइड से देखिए पाँच इंच है। तो देखने में एकदम बिल्कुल बढ़िया लगेगी, मतलब ना ज़्यादा चौड़ी ना ज़्यादा पतली, जैसी आप शर्ट में लगाते हैं पॉकेट ऐसे ही फलापदार है। जैसे नॉर्मल पॉकेट लगाते हैं जितना साइज़ की उतनी ही आएगी, और वैसे आपकी बढ़ जाती है तो बढ़ी हुई ऐसा लगेगा लंबी लंबी सी बहुत ज़्यादा हो गई है पॉकेट, तो वो देखने में नहीं अच्छी लगती है। तो ये परफेक्ट साइज़ होता है, इसी साइज़ में आपको बनानी है। रेडीमेड में और सिविल में दोनों में ऐसे ही बनती है, यही परफेक्ट तरीका है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।